देश मुझे लिखा है वह बहुत इंट्रस्टिंग है उन्होंने लिखा है कि वो बरसों से न्यू चेनल देखते हैं आकबार पढ़ते हैं सोशल मीडिया से भी कनेक्टेड हैं इसलिए उन्हें लगता था कि उनकी जनल नौलेज काफी अच्छी होगी लेकिन जब वे पी एम संग्र हाल है तो उन्हें बहुत हैरानी हुई उन्हें मैसूश हुआ कि वे अपने देश और देश का नित्रूत्त करने वालों के बारे में काफी कुछ जानते ही नहीं है उन्होंने पी येम शंगरह है कि कुछ ऐसी चीजों के बारे में लिखा है जो उनकी जिग्यासा को और बढ़ाने वाली थी जैसे उन्होंने लालबारू सास्त्री जी का वो चर्खा देकर भहुत खुशु ही जो उन्हें सशुराल से उभार में मिला था उन्होंने शास्त्री जी की पास भूग भी देखी और यह भी देखा है कि उनके पास कितनी कम बच्चत थी सार्थक जी ने लिखा है कि उन्हें ये भी नहीं पता था कि मुरार्जी भाई देशाई स्वतंत्रता संग्राम में सामिल होने से पहले गुजरात में डेपुटी कलेक्टर थे प्रसासनिक सेवा में उनका एक लंबा केरियर रहा था सार्थक जी चौदरी चरंसींजी के विशे में लिखते हैं कि उन्हें पता ही नहीं था कि जमिनदारी उन्मुलन के ख्षेत्र में चौदरी चरंसींजी का बहुत बड़ा योगदान था एतना ही नहीं वे आगे लिखते हैं जब लेंड रिफॉर्म के विशे में बहां मैंने देखा कि सिमान पीवी नर्सिमा राब जी लेंड रिफॉर्म के काम में बहुत घहरी रूची लेते थे सार्थक जी को भी इस मुजियम में आकर ही पता चला कि चंद्रसेखर जी ने चार हजार किलोमेटर से अधिक पैदल चल कर अइतिहासिक भारत यात्रा की थी उन्होंने जब संग्राले में उन चीजों को देखा जो अटल जी उप्योग करते थे उनके भाषनों को सुना तो वो घर्व से भर उठे थे सार्थक जी ने ये भी बताया कि इस संग्राले में महत्मा गांदी, सरदार पटेल, डॉक्टर हमबेडकर, जैप्रगास नारैन और हमारे प्रधान मंत्री पंडिस जवाला नहरू के बारे में भी बहुत ही रोचक जानकरिया है साथियों देश के प्रधान मंत्रियों के योगदान को याद करने के लिए आज़ादी के अमरुत महत्षव से अच्छा समय और क्या हो सकता है देश के लिए यह गवरव की बात है कि आज़ादी के अमरुत महत्षव एक जन अन्दोलन का रूप ले रहा है इतिहास को लेकर लोगों की दिल्चस्पी काफी बढ़ रही है और ऐसे मैं PM, मुजियम, युवांगों के लिए भी आकरशन का केंदर बन रहा है जो देश की अनमोल विरासत से उन्हें जोड रहा है वैसे साथिओं, जब मुजियम के बारे में आप से इतनी बाते हो रही है तो मेरा मन किया कि मैं भी आप से कुछ सवाल करूँ देखते हैं आपकी जन्रन नौलेज क्या कहती है, आपको कितनी जानकारी है मेरे नवज़वान साथियों आप तयार हैं कागेज कलम हाथ में ले लिया अभी मैं आपसे जो पूछने जा रहा हूँ आप उनके उत्तर नमो एप या सोशल मिडिया पर हैस्टेक मुजियम पीज के साथ शेयर कर सकते हैं और जरूर करें मेरा आपसे आगर है कि आप इन सभी सवानों का जबाब जरूर दें इससे देश भर के लोगों में मुजियम को लेकर दिल्चस्पी और बढ़ेगी क्या आप जानते हैं कि देश के किस शहर में एक प्रसिद्ध रेल मुजियम है जहाँ पिछले 45 वर्सों से लोगों को भारतिय रेल की विरासत देखने का मोका मिन रहा है मैं आपको एक और क्लू देता हूँ आप यहाँ फैरी क्वीन सलून अप प्रिंस अप वेल्स से लेकर फायरलेस टीम लोकोमोटिव यह भी देख सकते हैं कि आप जानते हैं कि मुंबई में वो कौन सा मुजियम है जहां हमें बहुत ही रोचक तरीके से करंसी का इवलूशन देखने को मिलता है यहां इसा पूर्वर छठी शतादी के सिक्के मौजूद है तो दूसरी तरफ इमनी भी मौजूद है तीसरा सवार विरासत एक खालसा इस मुजियम से जुड़ा है कि आप जानते हैं यह मुजियम पंजाब के किस शहर में मौजूद है पतंग बाजी मे तो आप सब को भौताना अपा ही होगा अगला सवाल इसी से जुड़ा है देश का एक मात्र काईट मुजियम कहां है आईए मैं आपको क्लू देता हूँ यहां जो सबसे बड़ी पतंग रखी है उसका आकार 22 गुना 16 फिट है कुछ ध्यान आया नहीं तो यहीं एक और किशेस नाता रहा है बचपन में डाक टिकिटों के संघर का शौक किसे नहीं होता लेकिन क्या आपको पता है कि भारत में डाक टिकट से जुड़ा नेशनल मुजियम कहा है मैं आप से एक और सवाल करता हूँ गुल्शन महल नाम की इमारत में कौन सा मुजियम है आपके लि एडिटिन की बारिक्यों को भी देख सकते हैं अच्छा क्या आप ऐसे किसी मुजियम के बारे में जानते हैं जो भारत की टक्स्टैल से जुड़ी विरासत को सेलिबरेट करता है इस मुजियम में मिनियेचर प्रेंटिंग्स जैन मैनुस्क्रिप्स स्कल्प्चर्स बहुत क आता है साथियों टेक्नोलोजी के इस दोर में आपके लिए इनके उत्तर खोजना बहुत आसान है यह प्रस्टन वेने इसलिए पूछे ताकि हमारी नई पीडी में जिग्या सा बड़े वो इनके बारे में और पड़े इन्हें देखने जाएं अब तो मुजियम के महत्व क वज़े से कई लोग खूद आके आगर मुजियम के लिए काफी दान भी कर रहे हैं बहुत से लोग अपने पुराने कलेक्शन को एतिहासिक चीजों को भी मुजियम को दान कर रहे हैं आप जब ऐसा करते हैं तो एक तरह से आप एक सांस्कृतिक पूजी को पूरे समाज के स साजा करते हैं भारत में भी लोग अब इसके लिए आगे आ रहे हैं मैं ऐसे सभी नीजी प्रयासों की भी सहराना करता हूं आज बदलते हुए समय में और कोवीड पोटोकल्स की वज़त से संग्रालव में नए तौर तरीके अपनाने पर जोड दिया जा रहा है मुजियम्स में डिजिटाइजेशन पर भी फोकस बड़ा है आप सब जानते हैं कि 18 माई को पूरी दुनिया में इंतरनेशनल मुजियम डी मनाया जाएगा इसे देखते हुए अपने युवा साथियों के लिए मेरे पास एक आइडिया है क्यों न आने वाली छुट्टियों में आप अपने दोस्तों की मनली के साथ किसी स्थानिय मुजियम को देखने जाएं आप अपना अनुभाव हैश्टेग मुजियम मेमरीज के साथ जरूर साजा करें आपके ऐसा करने से दूसरों के मन में भी संग्रहालों को लेकर जिग्या सा जगेगी मेरे पहरे देश्वासियों आप अपने जीवन में बहुत से संक्रब लेते होंगे उन्हें पुरा करने के लिए परिशम भी करते होंगे साथियों लेकिन अहाली में मुझे ऐसे संक्रब के बारे में पता चला जो वाकई बहुत अलग था बहुत अनोखा था इसलिए मैंने सोचा कि इसे मन की बात के सुर्ताओं को जरूर शेर करूँ साथियों क्या आप सोच सकते हैं कि कोई अपने घर से ये संकल्प लेकर निकले हैं कि वो आज दिन भर पूरा शहर घुमेगा और एक भी पैसे का लेंदेन कैश में नहीं करेगा नकदमे नहीं करेगा है न ये दिल्चस्प संकल्प दिल्ली की दो बेटियां सागरी का और प्रेक्षा ने ऐसे ही कैश्टलेस डे आउट का एक्सपरिमेंट किया सागरी का और प्रेक्षा दिल्ली में जहां भी गई उन्हें डिजिटल पेमेंट की सुविधा उपलब्द हो गई यूपी आई क्यू आर कोड की वज़े से उन्हें कैश निकालने की जरूती नहीं पड़ी यहां तक की स्ट्रीट फूड और रहडी पट्री की दुकानों पर भी जादातर जगह उन्हें आउन्लाइन ट्रांजिक्शन की सुविधा मिली साथियों कोई सोच सकता है कि दिल्ली हैं बैट्रो सीटी हैं बहां ये सब होना आसान है लेकिन अब ऐसा नहीं है कि यूपियाई का ये प्रसार केवज दिल्ली जैसे बड़े शहरोत की सीमित हैं एक मैसेज मुझे गाजियाबाद से आनन्दिता त्रिपाठी का भी मिला है आनन्दिता पिछले सब्ता अपने पती के साथ नौर्थ इस्ट गुमने गई थी उन्होंने असम से लेकर मेगाले और अरुनाचल प्रदेश के तवांग तक की अपनी यात्रा का अनुभव मुझे बताया आपको भी इस जानकर सुखद हैरानी होगी कि कई दिन की इस यात्रा में दूर दराज इलाकों में भी उन्हें कैश निकानने की जरुरती नहीं पड़ी जिन जगहों पर कुछ साल पहले तक इंटरनेट की अच्छी सुविधा भी नहीं थी वहां भी अब UPI से पेमेंट की सुविधा मुझूद है सागरी का प्रेक्षा और आनन्दिता के अनुभाओं को देखते हुए मैं आपसे भी आगरा करूंगा कि कैश लेस डे आउट का एक्सपरिमेंट करके देखें जरूर करें साथियों पिछले कुछ सालों में बीम UPI तेजी से हमारी एकानोमी और आदतों का हिस्सा बन गया है अब तो छोटे छोटे शहरों में और जादातर गावों में भी लोग UPI से ही लेंदेन कर रहे हैं डिजिटल एकानोमी से देश में एक कल्चर भी पैदा हो रहा है गली नुकड की छोटी छोटी दुकानों में डिजिटल पेमेंट होने से उन्हें जादा से जादा ग्राहों को सर्विस देना आसान हो गया है उन्हें अब खुले पैसों की भी दिक्कत नहीं होती आप भी UPI की सुविधा को रोज मना के जीवन में मैसूस करते होंगे कहीं भी गए कैस्ट ले जाने का बैंक जाने का ATM खोजने का जंज़टी खतम मोबाइल से ही सारे पेमेंट हो जाते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आपके इन छोटे छोटे आउनलाइन पेमेंट से देश में कितनी बड़ी डिजिटल एकोनमी तयार हुई है इस समय हमारे देश में करीब 20 हजार करोड रुपे के ट्रांजिक्शन हर दिन हो रहे हैं पिछले मार्च के महने में तो UPI ट्रांजिक्शन करीब 10 लाग करोड रुपे तक पहुँच गया इस से देश में सुविधा भी बढ़ रही है और इमानदारी का माहोल भी बन रहा है अब तो देश में फिंटेक्स से जुड़े कई नए स्टार्ट अप भी आगे बढ़ रहे हैं मैं चाहूंगा कि अगर आपके पास भी डिजिटल पेमेंट और स्टार्ट अप एकोसिस्टिम की इस ताकत से जुड़े अनुभव है तो उन्हें साजा करिए आपके अनुभव दूसरे कई और देश्वास्यों के लिए प्रेणिना बन सकते हैं मेरे प्यारे देश्वास्यों टेक्नॉलोजी की ताकत कैसे सामान्य लोगों का जीवन बदल रही है यह हमें हमारे आस पास लगातार नजरा रहा है टेक्नॉलोजी ने एक और बड़ा काम किया है यह काम है दिव्यांग साथियों की असाधारां शमताओं का लाप देश और दुनिया को दिलाना हमारे दिव्यांग भाई भेन क्या कर सकते हैं यह हमने टोक्यो पेरालंपिक्स में देखा है खेलों की तरह ही आर्ट्स, एकडेमिक्स और दुसरे कई छेत्रों में दिव्यांग साथि कमाल कर रहे हैं लेकिन जब इन साथियों को टेक्नॉलोजी की ताकत मिल जाती हैं तो यह और भी बड़े मुकाम हासिल करके दिखाते हैं इसलिए देश आजकल लगातार संसाधनों और इन्फरास्रक्चर को दिव्यांगों के लिए सुलब बनाने के लिए लगातार प्यास कर रहा है देश में ऐसे कई स्टार्ट अप्स और संगठन भी हैं जो इस दिशा में प्रेणादाई काम कर रहे हैं ऐसी एक संस्ता है वाइस ऑफ स्पेशली एबल पीपल ये संस्ता आसिस्टिव टेकनलोजी के छेत्र में नए अवसरों को प्रमोट कर रही हैं जो दिव्यांग कलाकार हैं उनके काम को दुनिया तक पहुंचाने के लिए भी एक इनोवेटिव शुरुवात की गई हैं वाइस ऑफ स्पेशली एबल पीपल के इन कलाकारों की पेंटिंग्स इसकी डिजिटल आर्ट गैलेरी तियार की हैं दिव्यांग साथी किस तरह असाधारन प्रतिभाओं के धनी होते हैं और उनके पास कितनी असाधारन शमताएं होती हैं ये आर्ट गैलेरी इसका एक उधारन है दिव्यांग साथी के जीवन में कैसी चुनोतियां होती हैं उनसे निकल कर वो कहां तक पहुँच सकते हैं ऐसे कई विशेयों को इन पेंटिंग्स में आप महसूस कर सकते हैं आप भी अगर किसी दिव्यांग साथी को जानते हैं उनकी टैलेंट को जानते हैं तो डिजिटल टेक्नोलोजी की मदद से उसे दुनिया के सामने ला सकते हैं जो दिव्यांग साथी हैं वो भी इस तरह के प्रयासों से जुरुर जुड़े मेरे प्यारे देश साथीयों देश के जादातर हिस्सों में गर्मी बहुत तेजी से बढ़ रही है बढ़ती हुई ये गर्मी पानी बचाने की हमारी जिम्मेदारी को भी उतना ही बढ़ा देती है हो सकता है कि आप अभी जहां हो वहाँ पानी परियाप्त मातला में उपलब्द हो लेकिन आपको उन करोड़ों लोगों को भी हमें से याद रखना है जो जल संकट वाले क्षेत्रों में रहते हैं जिन के लिए पानी की एक एक बुन अमरित के समान होती है साथियों इस समय आजहादी के 75 वे साल में आजहादी के अमरित महुत्सव में देश जिन संकल्पों को लेकर आगे बढ़ रहा है उन में जल संवरक्षण भी एक है अमरित महुत्सव के दोरान देश के हर जीले में 75 अमरित सरोवर बनाए जाएंगे आप कलपना कर सकते हैं कि कितना बड़ा अभियान है वो दिन दूर नहीं जब आपके अपने शहर में 75 अमरित सरोवर होंगे मैं आप सभी से और खास कर युवाओं से चाहूंगा कि वो इस अभियान के बारे में जाने और इसके जिम्मेदारी भी उठाएं अगर आपके छेत्र में स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ा को इतिहास है किसी सेनाने की स्मृति है तो उसे भी अमरित सरोवर से जोड सकते हैं प्रसे मुझे यह जानकर बहुत अच्छा लगा कि अमरित सरोवर का संकर्प लेने के बाद कई स्थलों पर इस पर तेजी से काम शुरू हो चुका है मुझे यूपी के रामपूर की ग्राम पंचयत पटवाई के बारे में जानकारी मिली है वहाँ पर ग्राम सभा की भूमी पर एक तालाब था लेकिन वो गंद की और कूडे के धेर से भड़ा हुआ था पिछले कुछ हपतों में बहुत महनत करके स्थानिय लोगों की मदद से स्थानिय स्कूली बच्चों की मदद से उस गंदे तालाब का काया कल्प हो गया है भी नजाने क्या-क्या व्यवस्ताय की गई हैं मैं रामपूर की पटवाई ग्राम पंचायत को गाउं के लोगों को वहां के बच्चों को इस प्रयास के लिए बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों पानी की उपलब्दता और पानी की किल्लत एक किसी भी देश की प्रगती और गती को निर्धारित करते हैं आपने भी गौर किया होगा कि मन की बात मैं मैं स्वच्चता जैसे विशों के साथी बार-बार जल सवरक्षन की बात जरूर करता हूँ हमारे तो ग्रंथों में स्पष्ट रूप से कहा गया है पानीयम परममलोके जीवानाम जीवनम सम्रुतम अर्थाप संसार में जल ही हर एक जीव के जीवन का आधार है और जल ही सबसे बड़ा संसाधन भी है इसलिए तो हमारे पुरवजों ने जल सवरक्षन के लिए इतना जोड दिया वेदों से लेकर पुरानों तक हर जगह पानी बचाने को ताला सरोवर आधी बनवाने को मनुष्यका सामाजिक और अध्यात्मिक करतब्य बताया गया है वालमी की रामायन में जल सरोतों को जोडने पर जल सवरक्षन पर विशेश जोड दिया गया है इसी तरह इतिहास के स्टूडन्स जानते होंगे सिंदू, सरस्वती और हडपा सब्वेता के दोरान भी भारत में पानी को लेकर कितनी विक्सित इंजिनिरिंग होती थी प्राचिन काल में कई शहर में जल सरोतों का आपस में इंटर कनेक्टर सिस्टिम होता था और ये वो समय था जब जन संग्या उतनी नहीं थी, प्राकृतिक संसाधनों की किल्लत भी नहीं थी, एक प्रकार से विपूलता थी फिर भी जल समरक्षन को लेकर तब जाग रुकता बहुत ज़ादा थी, लेकिन आज स्थिती इसके उलट है, मेरा आप सभी से आग रहें, आप अपने इलाके के ऐसे पुराने तालाबों, कुओं और सरोवनों के बारे में जाने, अम्रित सरोवर अभियान के वज़े से जल सवरक्षन के साथ साथ आपके इलाके की पहचान भी बनेगी, इस्षे सहरों में, महलों में, स्थानीय परेटन के स्थल भी विक्सित होंगे, लोगों को गुमने फिरने की भी एक जगा में लेगी, साथियों, जल से जुड़ा हर प्रयास हमारे कल से जुड़ा है, इसमें पूरे समाज की जिम्यदारी होती है, इसके लिए सदियों से अलग-अलग समाज, अलग-अलग प्रयास लगातार करते आये हैं, जैसे की कच्च के रण की एक जन जाती है, मालधारी जल सवरक्षन के लिए वुरुदास नाम का तरीका इस्तमाल करती हैं, इसके तहर छोटे पूए बनाये जाते हैं, और उसके बचाव के लिए आसपास पेड़ पहुदे लगाये जाते हैं, इसी तरह मद्यप्रदेश की भिल जन जाती ने अपने एक एक एतियासिक परमपरा हलमा को जल सवरक्षन के लिए इस्तमाल किया, इस परमपरा के अंतरगत, इस जन जाती क लोग पानी से जुड़ी समस्यों का उपाय ढूनने के लिए एक जगह पर एकत्रित होते हैं, हलमा परमपरा से मिले सुझाओं की वज़े से इस खेत्र में पानी का संकट कम हुआ है और भूजर स्तर भी बढ़ रहा है, साथियो ऐसे ही कर्तवय का भाव अगर सब के मन में आजाएं, तो जल संकट से जुड़ी बड़ी से बड़ी चुनोतियों का समाधान हो सकता है, आईए, आज आज़ी के अमरित महोत्सों में हम जल संवरक्षण और जीवन संवरक्षण का संकल पले, हम बुंद बुंद जल बचाएंगे और हर एक जीवन बचाएंगे, मेरे पैरे देश्वासियों, आपने देखा होगा कि कुछ दिन पहले मैंने अपने युवा दोस्तों से स्टूडेंट से परिक्षा पर चर्चा की थी, इस चर्चार के दवरान कुछ स्टूडेंट से कहा कि उन्हें एक्जाम में गणित से डर लगता है, इसी तरह की बात कई व इसे हैं, जिसे लेकर हम भारतियों को सबसे ज़्यादा सहज होना चाहिए, आखिर गणित को लेकर पुरी दुनिया के लिए सबसे ज़्यादा शोद और योगदान भारत के लोगों ने ही तो दिया है, सुन्य यानि जीरों की खोज और उसके महत्व के बारे में आपने दुनिया की इतनी वैज्यानिक प्रग्यति भी न देख पाते हैं, कैल्कुलस से लेकर कॉम्पुटर्स तक ये सारे वैज्यानिक आविश्कार जीरों पर ही तो आधारित हैं, भारत के गणितग्यों और विद्वानों ने यहां तक लिखा है कि यत किंचित बस्तु तत्सर अर्था इस पूरे ब्रह्मान में जो कुछ भी है वो सब कुछ गणित पर ही आधारित हैं, आप विज्ञान की पढ़ाई को याद करिए, तो इसका मडलब आपको समझा जाएगा, विज्ञान का हर प्रिंसिपल एक मैथेमेटिकल फर्मिला में ही तो व्यक्त किया जाता है न्यूटन के लौज हो, आइंस्टाइन का फेमस इक्वेशन, ब्रह्मान से जुड़ा सारा वियान, एक गणित ही तो है, अब तो बैज्ञानिक भी थियरी ओफ एवरिफिंग की चर्चा करते हैं, यानि एक ऐसा सिंगल फॉर्मिला जिससे ब्रह्मान की हर चीज को अभिव इसकार किया, तो साथ ही अनन्त यानि इंफिनिट को भी एक्स्प्रेस किया है, सामान ने बोल चाल में, जब हम संख्याओं और नंबर्स की बात करते हैं, तो मिलियन, बिलियन और टिलियन तक बोलते और सोचते हैं, लेकिन वेदों में और भारतिय गणित में, ये गणना बहुत आगे तक जाती हैं, हमारी यहां एक बहुत पुराना स्लोक प्रचलीत है, एकम दशम शतम चैव, सहस्त्रम अयुतम तथा, लक्षम च निवतम चैव, कोटी ही अर्बुदम एव च, बुरुंदम खर्वो निखर्व, च शंग पद्म च सागर, अंत्यम मध्यम परार च दस वृद्धा यथा क्रमम, इस लोग में संख्याओं का ओर्डर बताया गया है, जैसे की, एक, दस, सो, हजार और अयूत, लाक, निवत, और कोटी, एनिक करोड, इसी तर यह संख्या जाती है, संख, पद्म और सागर तक, एक सागर का अर्थ होता है, कि दस की पावर 57, यही नहीं, इसके आगे भी ओग और महोग जैसी संख्याएं होती हैं, एक महोग होता है, दस की पावर 62 के बराबर, यानि एक के आगे 62 सुन्या, 62-0, हम इतनी बड़ी संख्या की कलपना भी दिमाग में करते हैं, तो मुश्किल होती हैं, लेकिन भारतिय गणित में इनका प्रयोग हजारों सालों से होता आ रहा है, अभी कुछ दिन पहले मुझे इंटेल कंपनी के CEO मिले थे, उन्हों मुझे एक प्रिंटिंग दी थी, उसमें भी वामन अवतार के जरिये गणना या माप की ऐसी ही एक भारतिय प्रधदी का चित्र किया गया था, इंटेल का नाम आया, तो कंप्यूटर आपके दिमाग में अपने आप आ गया होगा, कंप्यूटर की भाषा में आपने बाइनरी सिस्टिम के बारे में भी सुना होगा, लेकिन क्या आपको पता है, कि हमारे देश में आचार ये पिंगला जैसे रुशी हुए थे, जिनों ने बाइनरी की कलपना की थी, इसी तरह आर्य भट से लेकर के रामा नुजन जैसे गणितग्यों तक गणित के कितने ही सिद्धांदों पर हमारी हां काम हुआ है, साथियों हम भारतियों के लिए गणित कभी मुश्किल विशे नहीं रहा, इसका एक बड़ा कारण हमारी व के प्राकीन तरीकों को रिवाइव किया और उसे वैदिक गणित नाम दिया, वैदिक गणित की सबसे खास बात ये है थी, कि इसके जरिया कठीन से कठीन गणनाय पलक जपकते ही, मन में ही कर सकते हैं, आज कल तो सोचल मीडिया पर वैदिक गणित सिखने और सिखाने वाले ऐसे कई युवाओं के वीडियोज भी आपने देखे होंगे, साथी आज मन की बात में वैदिक गणित सिखाने वाले एक ऐसे ही साथी हमारे साथ भी जूड़ रहे हैं, ये साथी हैं कोलकता के गवरव टेकरिवाल जी, और वो पिछले दो धाई दसक से वैदिक, मैथमेट इस मुवमेंट को बड़े समर्पित भाव से आगे वढ़ा रहे हैं, आईए, उनसे ही कुछ बाते करते हैं, गवरव जी नमस्ते, नमस्ते सर्व, मैंने सुना है कि आप वैदिक मैथ्स के लिए काफी रूची रखते हैं, बहुत कुछ करते हैं, तो पहले तो मैं आपके व उसकी competitive exam होती थी, इसका दाम है cat, उसमें बहुत सारे गनित के सवाल आते थे, इसको कम समय में करना पड़ता था, तो मैरी मा ने मुझे एक बुक लाकर दिया, इसका नाम था वेदिक गनित, स्वामी श्वी भारती कृष्णा तेर्थाजी महराज ने वो बुक लिखी थी, और उसमें उन्होना सोजा सुत्र दिये थे, जिसमें गनित बहुत ही सारल और बहुत ही तेज हो जाता था, जब मैंने वो पड़ा, तो मुझे बहुत प्रेणवा मुली, और फिर में भी रूची जागरत हुई mathematics में, मुझे समझ में आया